अगर देश के किसानों की हालत नहीं स्थरी तो आने वाला कल अंधेरे में खो जाएगा ये मप देखना के अत्याचारी कौन है याद रखना जिन्दा कौमें पांस साल तक कभी इंतजार नहीं करती विरोध प्रदर्शन हमारा हक है ये वरोध प्रदर हमारे संवेदानिक अधिकार है और देख लीजिए कि सब कुछ शांती पूर्ण तरिके से हो रहा है लायर सहाब कसम से कह रहे है एक नंबर का अपवल दर्जे का कचप का पहलवान है उम्मुलायमवार पिछा के चाटले सलीके और बंद करो उस का अपवल दर्जे जेजेंगार हो रही है दोदों की माला पहनाए जारी है तुम्मरे मुलायम को लग रहे ना बिलकुल पहलवान की लगाएं इसका ज़वान की लगाएं बस एक मोकल की तलाश में हूं अतुराम जी दुनिया को बता देंगे कि सरकार कैसे और किस की लिए चलाई जाती है आज के बाद दंगल नहीं राजनीती की कुष्टी होगी ताजा तूफान है सही दिशा मिल गई तो बड़े-बड़े खेमे को खाड़ भेगेगा एक बात याद रखना शिव नहीं अखाड़ा बदला है दंगल नहीं छोड़ा इमर्जिंसी की सारी तैयारिया हो चुकी है राजनीते में दाउपे जरूरी-जरूर होती है लेकिन सम्विधान के संखिलवार करने का किसी को कोई आदिखार नहीं है ये छोटे बड़े जित्ते भी ओपोजिशन लीडर्स है ना जस्तो तेविया है इन बास ऐस सुनस को सुना जिलार ये शोरू में बदद सकती है बजा दो सबको पार्टी बनाना और पार्टी चलाना बहुत मुश्किल है हम महाभारत के अर्जुन है और हसली का दूसरा नम नुलायम सिंग यादो उत्तर प्रदेश हाथ से डिकल गया अकराओ है तो वह हुसूलो की, हक की जिन्दा कोमे पाक सांसा के इंतिजार कभी नहीं करती मेरे दिल कहता है के ये मुलायम आने वाले समय में मुलायम नहीं रहेगा लोग नेता जी के नाम सो जानेगे इसे लोग लोग जिन्दाब कर दो